अब कि अब कि अब अब कि कि अब कि अब कि अब कि अब शानम अलेकूम मेरे नाम है फाल इंश्टर तो क्या हल चाला गाईज काफी ज्यादा मखन मलाई होने माला तो वीडियो को एंट तक शुरूर देख लेना उससे पहले या थैंक्यू सो मच आप लोग ने जो लास्ट यार पोस्ट पर सपोर्ट दिखाई थैंक्यू सो मच यार मैं इतना ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं किया था बस ऐसे शुगल में पोस्ट लगा दिती और आपने यार क्या ही रिस्पोंस दिया उसके उपर सो गाइस आते हैं यहां पर गेमप्ले की तरफ तो यहां पर हमारे सामने बंदे थे हम डियो में खेल रहे थे डियो कौन कर पुश्ट के लिए तो आप सोच रोगे सैनुक में खेल रहा है तो यहा यहां पर बंदा सामने जून के बाहर से आ जाता है तो यहां पर मैं इसके पर मूली नेट ट्राइ करता हूं अब यह बंदा नेट मूली से तो काफी ज्यादा बच रहा था लेकिन यहां पर मुझे एक बात ज्यादा आ रही थी कब तक खैर मनाएगा कभी तो जून में आएगा तो ऐसे होता है यहां पर देखो अभी हाईए गाईज तो इस यहले हबीबी को अमने लोबी पहुचाया बिचारा क्या ही बचरा था अब इसके पास ओम था मैंने आपर ओम को इगनॉर कर दिया क्योंकि ओम की जरुरत नहीं थी क्लोजन फाइट थी और गाईज अभी आपर मुझे काफी ज्यादा कन्टीजन होन करके मज़ आते हैं दो बंदे बचे हैं राइट पे पत्थर के पीछे हैं तो यहां पर जून आ रहा था और मैंने का क्यों ना जल्दी से जून पकड़ा जाए वो बंदे भी जून से बाहर है तो उनको जून में आना है उससे पहले मैं आप पर लेफ्ट से पूरा डूट नेट दे कर जून में जाता हूँ तो गाइस अभी हमने सोच है इस गर को क्योंना होल्ड किया जाए और यार यह लोग कितने गंदे नेट करने वाले हैं यहां पर आप लोग खुद ही देखो अभी यहां पर एक बंदा नेट करके पुष्ट करने की ट्राय करता और देखो वाई उसको कितना गंदा पिलने वालों में प्री फायर के साथ हाँ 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 यह गाइस जनला हभीबी गो तू लवी माइ फ्रेंड तो यहां पर मैं 0 HP के साथ कैसे बच गया मुझे खुद भी नहीं समझ आई तो अगला गेंपले जो है काफी जादा मज़े का होने वाला वीडियो को एं तक जूर दे तो जल्दी से कंपलीट करा दो यार और देखते हैं यहां पर कितना प्लस मिला है ओके तो यहां पर 10 प्लस मिल चुका है अब यहां पर मैं अपने मज़े में जा रहा था सामने घरों की तरफ और मुझे नहीं पता होता है यहां पर गरों में बंदे होते हैं तो देखो यहां पर मैं कैसे बज़ता हूँ यह गड़ों के पीछे है अब यहां पर एक और बंदा लेफ साइड से आज़ता है उससे पहले आपर मैं पत्तर का कवर ले लेता हूँ ओकी तो यह बंदा मुझे यहां पर सपोर्ट नहीं होता अब मैं सुसत आँ यहां पर इसको राइट से थोड़ा सा रूटेट दे कर देखू तो आप यहां पर फाइटचेक करो आप लोग अब यहां पर सामने मुझे बंदा स्पोर्ट हो जाता है लेकिन पेन किलर को कैंसल करते करते टाइम लग जाता है और बंदा कवर में चला जाता है अब यहां बर मैं वेट करता हूँ वो बाहर निकले और मैं फाइट ले सकूँ अब यहां पर मैं इसको एंफ पोर का एक एड देता हो और साथ ही नेट ट्राइ करता हूं तो देखते हैं नेट लगता है नहीं और दी फायर गयो एक तो यह नेट काफि जादा आगे चला जाता है तो अब दूसरा नेट करते हैं यहां पर तो गाइस यह बंदा भी मेरे उपर नेट करने की ट्राय कर रहा था लेकिन वो नेट से डर के मारे बायर आता और पिल जाता अब यहां पर देखो मुझे साउंड की कन्फीजन होती है एक तो अब वहां आपर आपर जाएस यहां अब मैं जाएच बजस्टान हो निए अब इसमी फिर दिए हैं लोगों ने पतानी कितने जादा बुलिट मारे तब जाकर मरा वो बंदा और आप यहां पर फ्लेयर करते हैं और यह लोग भी यहां पर फ्लेयर करने लगें तो वो नहीं नहीं चिला होती है कर में आ चुक्ती है आ लेफर वालेवन अच्छी बच्छी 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 ओ भाई साब यहाँ पर मैं नेट कराने की कोशिश कर रहा था और उसने मेरे हाथ पर ही मुझे मार के डैमिज कर दिया अब यहाँ पर मैं बच जाता हूँ हील मारता हूँ और साथ ही मेरा ड्रोप आ जाते है फ्लेयर वाला और स्मॉक करके चलो जल्दी से ड्रोप को लूटते हैं और हेलमेंट वेश्ट उठाते हैं हार वेश्ट वेवन का है काफी ज्यादा डैमिज हो चुक है तो मैं आप पर लोकेशन भी देख रहा था कोई है तो अब यहां पर जून आ रहा था हमें जून में जाना था और सामने दो बंदे थे तो आमने सोचा इनको रश्ट करके पेल देते हैं लेकिन यहां पर ठल पर्टी हो जाती है चल करो आप लोग तो गाइस जहां पर धर्टी मजे लेगी फ्री के किल लेगे और यहांबर मुझे हेरिंग भी बिल्कुल नहीं आती क्योंके मैंने हैटफून नहीं पहने तो मुझे पते नहीं चलता शोट काई मुझे सामने एक बंदा स्पोर्ट होता है और यह बंदा काफी गंदी M249 चलाने वाला है एक रह गया पेंड का लोड़ा नो रिकोईले अब यह बंदा द्रक के कवर में था और यहां पर जून भी आ रहा था तो मैंने का इसको यहां पर फिनिश करना पड़ेगा यहां पर नेट करने की सोचता हूं फिर सोचता हूं नेट तो वहां तक पहुंचे अब मैं यहां पर स्मोक करके ना पीछे भागने की ट्राय करता हूं लेकिन यहां पर बंदा नजर आ जाता है मुझे अब यहां पर मैं सोचा इस बंदे के ऊपर रश कर दूँ इसका एको टीमेट है और यहां मुझे आप हेरिंग ठीक से नहीं आती हैडफून नहीं पहने तो यहां पर में टीमेट का रेक्शन आप लोग इंजॉय करो आपको यह वीडियो पसंद आई होगे अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दिना चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिना मैं मिलता हूं आप से को नहीं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अला अफिस बाइबाय और टेक केर झाल